Welcome back to my YouTube channel SAINI LEARNING CLASSES। मैं हूं आपके एजुकेटर नेहा सैनी। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं डिस्टेंस और डायरेक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन। इस तरह के क्वेश्चंस आप हमेशा किसी न किसी एग्ज़ाम में देखते ही होंगे। आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम या कहीं पे एडमिशन या एंट्रेंस के लिए अगर आप कोई एग्ज़ाम देख दे रहे हो तो उसमें कोई एक ना एक क्वेश्चन आपका ऐसा होगा ही जिसमें डिस्टेंस और डायरेक्शन पूछी जाती है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि डायरेक्शंस कितनी होती है। देखो डायरेक्शन आपकी चार होती है, आप सभी को पता है, ठीक है। ये क्या है आपका नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है और ये क्या है वेस्ट है, ठीक है। उसके बाद हम क्या करते हैं, क्वेश्चन को पढ़ते हैं। अब इसमें क्या लिखा है कि Lakshmi start from point A and travel two kilometre southward to a point Z. यानी कि जो लक्ष्मी है उसने क्या किया, पॉइंट ए से चलना शुरू किया, ठीक है। पॉइंट ए से ये मान लो, पॉइंट ए मान लो ये, ठीक है। उसने चला कहाँ तक, दो किलोमीटर तक। कितना चला, दो किलोमीटर, ठीक है। इस क्वेश्चन को मैं यहाँ पे आपको सॉल्व करके बताती हूँ। लक्ष्मी ए है, ये आपकी डायरेक्शन हो गई, ठीक है। ये नॉर्थ हो गई, ये साउथ हो गई और ये ईस्ट हो गई और ये वेस्ट हो गई, ठीक है। अब जो लक्ष्मी है उसने क्या किया, दो किलोमीटर तक चली, वो एक पॉइंट से दो किलोमीटर चली, okay, southward to a point Z, Z तक। देन टर्न्स राइट, उसके बाद उसने क्या किया, टर्न किया कहाँ पे, राइट। अब उसके बाद बोला गया है कि turn right and travel twice that distance to reach Y, यानी कि डबल डिस्टेंस उसने ट्रेवल की। डबल डिस्टेंस का मतलब क्या हुआ, दो है तो यहाँ पे क्या होगा, फोर, फोर किलोमीटर तक उसने ट्रेवल किया। कहाँ पे पहुँचने के लिए, वाई पे, ठीक है। She then turn left and travel five times the distance she covered from A to Z and reach the point X. अब यहाँ पे एक्स पॉइंट पे जाने के लिए उसने क्या किया, जो ये डिस्टेंस उसने ट्रेवल करी है इसका क्या किया, डबल ट्रेवल किया है, ठीक है। यानी कि फाइव टाइम्स, सॉरी यहाँ पे क्या है, फाइव टाइम्स उसने ट्रेवल किया है ए से जेड के बीच वाली जो डिस्टेंस है। यानी कि यहाँ पे अगर हम क्या करेंगे, फाइव इंटू टू करेंगे तो कितना आएगा, टेन। कितना आएगा, टेन। यानी कि यहाँ पे उसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, टेन किलोमीटर, ओके, वाई से एक्स तक, क्योंकि फाइव टाइम्स था ए और जेड के। From there she turn left and travel four kilometre to reach destination B. उसके बाद क्या किया, डेस्टिनेशन बी की बारी आ गई। ये क्या है देखो, from there she turns left and travel four kilometre to reach destination B, यानी कि बी डेस्टिनेशन पे जाने के लिए उसने क्या किया, चार किलोमीटर तक ट्रैवल किया। What is the shortest distance between point A and B. अब पॉइंट ए और बी के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस पूछी गई है। यहाँ पे देखो, ये क्या था आपका? नॉर्थ था, साउथ था, ठीक है। यहाँ से उसने ए से जेड तक ट्रैवल किया था दो किलोमीटर, ठीक है। एक मिनट, पेन चेंज कर लेती हूँ मैं। अब यहाँ पे उसने जेड, ए से जेड तक किया दो किलोमीटर, ठीक है। फिर वो जेड से क्या हुई, राइट टर्न लिया, वाई पे पहुँची फोर, फिर उस वो क्या हुई, एक्स पे गई थी दस किलोमीटर। अब यहाँ जो डिस्टेंस पूछी गई है वो किस में पूछी गई है, बी और ए में पूछी गई है। अब यहाँ से ये एक्स पॉइंट से क्या करती है, बी पर जाती है, ठीक है। तो ये ए और बी के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस आपसे पूछी गई है, ठीक है। अब यहाँ पे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हम निकालने के लिए क्या देखेंगे, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या होता है, जब आप सीधे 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 चल के आ रहे हो, ठीक है। तो ए से बीच के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या होगी, वो होगी आपकी A Z plus Z B. अब ए जेड कितना है, दो किलोमीटर है, ये क्या आपका दो किलोमीटर है, प्लस जेड बी कितना हो गया, सेम दस होगा, प्लस टेन कितना हो गया, ट्वेल्व। किस डायरेक्शन में है ये, कौन सी डायरेक्शन है ये, ये कौन सी डायरेक्शन है, ये आपकी साउथ। तो इसका आंसर क्या होगा, ट्वेल्व किलोमीटर किसमें, साउथ में, ठीक है। ये देखो आप यहाँ पे ऑप्शन भी दिया हुआ है, ट्वेल्व किलोमीटर साउथ, किसमें आ गई ये, ट्वेल्व किलोमीटर साउथ में आ गई। तो ये हो गया आपका आंसर इसका। I hope आपको समझ में आया होगा इस क्वेश्चन का आंसर कि किस तरह से हम इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। सबसे पहले आपको डायरेक्शंस पता होने चाहिए, फिर उस डायरेक्शन के अकॉर्डिंग आप क्या करेंगे, उस पर मूव करना शुरू कर दीजिए और आप शॉर्टेस्ट डिस्टेंस और डायरेक्शन निकाल सकते हैं ईजिली। I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। If you like it you can like share and subscribe to my channel.